हेलो ऑल, अभी हम Agra में Wildlife SOS हॉस्पिटल में हूँ। अभी ये रेस्क्यू करके आया है, अभी ये कोबरा है। तो कोबरा आपको पता है, Agra में हमको कोबरा और क्राइट ज़्यादा मिलता है और कोबरा बहुत जहरीला होता है और ये न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है इसका। और आप देख सकते हैं ये अभी बहुत एग्रेसिव है और उनका डिफेंस मैकेनिज्म ये शो करता है, क्योंकि हमको मालूम है एक कोबरा अभी आप उसको शूट कर रहे हैं इसलिए ये इधर ही खड़ा है। और इस ये हमारा बिग फोर में एक है और बिग फोर में दो मिलता है इधर, टोटल फोर में सॉस्केल वाइपर, रसल्स वाइपर, कोबरा और क्रेट होता है। तो हमारे इसमें क्या होता है, इस Agra मथुरा बेल्ट में हमको खाली क्रेट और कोबरा ही मिलता है और मैक्सिमम डेथ इसी के बाइट से ही होता है। और ये एक घर के अंदर था, घर के अंदर से हमने रेस्क्यू करके लाया। तो कोई भी सांप हमारा रेस्क्यू करके लाने के बाद हम उसको चेक करता है, क्योंकि उसमें कोई पैरासाइट्स नहीं हो, उसमें कोई वुंड नहीं हो, क्योंकि सांप ऐसे एक जानवर है, उसको छोटा सा वुंड होगा तो उसमें कंप्लीट एंट बाइट हो जाता है और उसको मार डालता है। तो इसलिए हमको रिलीज़ करने से पहले अच्छा सा उसका ध्यान देना पड़ता है, कोई भी चीज़ को कहीं भी रिलीज़ नहीं करना फर्स्ट ऑफ ऑल। तो ये एक पास में एक घर है, उसी घर से पकड़ के लाया हमारा। तो आप इसको देख सकते हैं, इसका हिसिंग साउंड देख सकते हैं। ये अभी अभी बहुत लोग कोबरा हैंडल करता है, ये करता है, बहुत लोग क्या करता है, इसका ये टेल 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 इधर से हैंडल करता है, इतना इतना स्लोली इधर टिप करते हैं। तो इसका बोन्स वगैरह बहुत नाजुक होता है और लूज होता है, उसको कभी भी ज़्यादा टिप में होल्ड नहीं करना चाहिए। और अभी आप देख सकते हैं, अभी आप कोई भी पास में आ गया तो और साउंड कर दिया तो भी आपको मालूम है आपके साथ डाइवर्ट नहीं होगा। तो इसी का भी एक अंधविश्वास होता है। सपेरा लोग क्या करता है, आपको बोलेंगे बीन बजा के डांस करा रहे। देखो ये बीन मतलब ये मूवमेंट होता है, ये मूवमेंट में ये मूव करता है और कोई बात नहीं है। और इसका एक आइडेंटिफाई करने का एक सबसे इजी चीज़ है इसका हुड, और हुड से ये आइडेंटिफाई होता है और कोई चीज़ से नहीं होता है। ये ये हुड है। तो हम हमेशा ऐसे थोड़ा अंदर जाके, अंदर इसका टेल का थोड़ा अंदर पकड़ना हमेशा इसके लिए हार्मफुल नहीं रहेगा। तो ये अटैक करने के लिए कोशिश भी नहीं करेगा कोई भी snake हो। तो हम इसको बॉक्स में रखेंगे अभी और इसको शाम का टाइम में रिलीज़ करेंगे, क्योंकि नॉक्टर्नल snakes को इवनिंग टाइम में और शाम के टाइम में रिलीज़ करना बहुत यूज़फुल होता है, क्योंकि वो अपने जगह ढूंढ सकते हैं और इन फाइटिंग और कोई भी कॉन्फ्लिक्ट में आगे भी नहीं है। और नॉक्टर्नल snake को कभी भी करके आप दिन में रिलीज़ मत करिएगा, क्योंकि उसको नेचर में एडजस्ट करने के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। Thank you. Hi, I am Baiju from Wildlife SOS. You can help us save India's wildlife by simply liking, commenting and sharing on this video. You can also subscribe to our YouTube channel. Thank you.